चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास टेंथ मैथ्स की एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर फोर्थ। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है which term of the AP three comma eight comma thirteen comma eighteen and so on is 78। तो क्वेश्चन में हमने बताना है इस एपी का कौन से नंबर का टर्म 78 होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि हमें जो ये एपी गिवन है इसके कौन से नंबर का टर्म 78 होगा, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, एपी को यहां पर हमने नोट डाउन कर लिया है। इस एपी में हमारा जो फर्स्ट टर्म है वो है 3, ठीक है। फर्स्ट टर्म को हम ए से डिनोट करते हैं तो ए यहां पर हमारा हो गया 3, करेक्ट। चलिए अब हम कॉमन डिफरेंस डी को निकालते हैं, ठीक है। कॉमन डिफरेंस डी को निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कोई भी दो कंसेक्यूटिव टर्म लेना पड़ेगा और बाद वाले टर्म से उससे पहले वाले टर्म को माइनस करना पड़ेगा, तो हमारे पास में कॉमन डिफरेंस डी आ जाएगा। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इस सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करके कॉमन डिफरेंस डी को निकालेंगे। तो 8 माइनस थ्री हमारे पास में कॉमन डिफरेंस आ जाएगा 5, करेक्ट। चलिए अब हम ये सपोज कर लेते हैं कि हमारे इस एपी का nth नंबर का टर्म है 78, यानी कि हमारे इस एपी का nth टर्म है 78, ठीक है। तो लिखते हैं let nth term of the given AP be 78, correct. देखिए यहां पर हमने 78 को अपने इस एपी का nth टर्म सपोज कर लिया है और आपने याद रखना है कि जो nth टर्म होता है ना उसे हम an से डिनोट करते हैं। तो हमारा an यानी कि nth टर्म an हो जाएगा 78, करेक्ट। अब देखिए स्टूडेंट्स, आपने याद रखना है कि जो nth टर्म होता है an, उसका जो फॉर्मूला होता है यानी कि nth टर्म an को निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है an is equals to a plus n minus one d, ठीक है। तो हम इस फॉर्मूले के through nth term an को निकालते हैं ना। तो हम इस फॉर्मूले से an की जगह पर an का जो ये वैल्यू है ना a plus n minus one d, इसे लिख सकते हैं यहाँ पर। तो हम an की जगह पर लिखेंगे a plus n minus one d, ठीक है। एंड राइट हैंड साइड में इक्वल्स टू में 78 तो है ही है ना। अब देखिए यहां पर है a एंड a का वैल्यू हमारे पास में है 3, तो a की जगह पर आएगा 3, करेक्ट। फिर यहां पर है प्लस तो लगाएंगे प्लस, फिर है ब्रैकेट, ब्रैकेट के भीतर है n माइनस वन, फिर यहां पर है d। अब देखिए d का वैल्यू यहां पर हमने निकाला है 5, तो d की जगह पर आएगा 5 एंड इक्वल्स टू में हमारे पास में 78 तो है ही है ना।
अब हम क्या करेंगे, अब हम थ्री को लेफ्ट से राइट में लेकर के जाएंगे, ठीक है। तब हमारा ये इक्वेशन हो जाएगा n minus one into में five equals to seventy eight minus three, ठीक है। थ्री जब लेफ्ट से राइट में जाएगा तो सेवेंटी एट में से यहां पर माइनस हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं। अब देखिए यहां पर है n minus one, correct, and यहां पर है फाइव, फिर राइट हैंड साइड में है seventy eight minus three, seventy eight minus three होता है सेवेंटी फाइव, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस फाइव को, इस फाइव को लेफ्ट से राइट में लेकर के जाएंगे, तब हमारा ये इक्वेशन हो जाएगा n minus one is equals to seventy five upon five. ये फाइव जो है लेफ्ट हैंड साइड में n minus one के साथ में मल्टीप्लाई हो रहा है, जब ये राइट हैंड साइड में जाएगा तो ये सेवेंटी फाइव के नीचे डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है। तब हमारा इक्वेशन हो जाएगा n minus one is equal to seventy five upon five. फिर जब हम फाइव से सेवेंटी फाइव को कैंसिल आउट करेंगे तो आएगा फिफ्टीन। अब हम इस माइनस वन को लेफ्ट से राइट में लेकर के जाएंगे, तब हमारा ये इक्वेशन हो जाएगा n equals to fifteen plus one, तब हमारे पास में n का वैल्यू आ जाएगा फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन, ठीक है। तो देखिए यहां पर हमारे पास में n का वैल्यू आ गया सिक्सटीन, ठीक है। देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर हमने इस एपी का nth टर्म सपोज किया था सेवेंटी एट को, तो हमारा जो सिक्सटींथ टर्म होगा, n क्योंकि आ गया है सिक्सटीन, तो हमारा जो सिक्सटींथ टर्म होगा वो होगा सेवेंटी एट। तो हम लिखेंगे देयरफॉर जो सिक्सटींथ टर्म होगा ऑफ द गिवन एपी, जो ये एपी यहां पर हमको गिवन है, इसका जो सिक्सटींथ टर्म होगा विल बी सेवेंटी एट। तो ये आ गया हमारे पास में इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर, जहां पर हमने ये निकाला कि इस एपी का सिक्सटींथ टर्म होगा सेवेंटी एट।